The perpendicular from A on side B C, A से B C side के ऊपर परपेंडिकुलर है, of a triangle A B C intersecting B C at D, B C को D पर इंटरसेक्ट कर रहा है, such that D B equal to three C D. अब यहाँ जो चीजें गिवन है उससे बहुत सारी चीजें निकल रही है, ठीक है। तो पहले हम वो चीज लिख लेते हैं। पहली चीज तो है क्या, ए डी परपेंडिकुलर है बी सी के ऊपर, ए डी है परपेंडिकुलर किसके ऊपर, बी सी के ऊपर। साथ ही साथ डी बी जो है वो थ्री सी डी के इक्वल है। अब ये जो डी बी है वो इक्वल है किसके, थ्री सी डी के। ये बातें हो गई गिवन वाली। जो प्रूव करना है हमें वो क्या है, two A B square equals to two A C square plus B C square. अब हम प्रूफ के लिए चलते हैं, पहली चीजों को समझते हैं क्या है। देखिए इस जगह पे जो हमारे पास फिगर है, फिगर में ए सी ए डी सी और ए बी डी दो ट्रायंगल है, मान लेते हैं मान लेते हैं क्या है। अब यहां पर देखो एक ए डी भी लाइन है, लेकिन जो हमें प्रूव करना है उसमें ए डी का कोई रोल नहीं है। लेकिन अगर फिगर में देखा जाए तो ए डी का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। क्या कि ये एक पाइथागोरस थ्योरम यूज करवा सकता है क्वेश्चन के लिए। राइट ट्रायंगल बन रहा है और इस साइड भी राइट ट्रायंगल बन रहा है, तो यहां हम क्या कर सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम यूज कर सकते हैं, लेकिन वो ए डी प्रूफ में नहीं होना चाहिए। तो मींस दोनों का मतलब अगर मिलाकर के देखें तो क्या बन रहा है कि हम ये लेंगे जरूर, लेकिन ए डी स्क्वायर को डिलीट कर देंगे। अब ए डी स्क्वायर को डिलीट करने का मतलब क्या हो गया कि जब हम ए सी डी में ए डी निकालेंगे जो निकलेगा, जब हम ए बी डी में ए डी निकालेंगे जो निकला, दोनों को इक्वल कर देंगे, हम अपनी मंजिल पे पहुंच जाएंगे। तो जितनी भी अब बातें की हैं उनके ऊपर अप्लाई करते हैं। चलिए प्रूफ के लिए चलते हैं। देखिए लिखेंगे क्या, इन ट्रायंगल, अच्छा इससे पहले ये हम थोड़ा तैयार कर लेते हैं D B equal to three C D, क्योंकि ये रास्ते में, चलिए रास्ते में तैयार कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। देखिए in triangle A D C, A D C यहां क्या लिख सकते हैं, A D A C square equals to A D square plus C D square. इसको इक्वेशन फर्स्ट माना। दूसरा in triangle A B D, ठीक है, क्या लिख सकते हैं हम, A B square equals to A D square plus B D square. चलिए यहीं पर ए डी स्क्वायर अकेले कर देते हैं ना। तो अब इसको क्या लिखा जा सकता है, अगर हम एक साथ देखें तो A D square equals to A C square minus C D square, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। अब यहां पर से ए डी स्क्वायर क्यों होगा, क्या हो जाएगा, A B square minus B D square, ये हमारा सेकंड हो गया। क्यों ए डी ए डी क्या एक तरफ, क्योंकि ए डी को निकाल के यहां बाहर कर देना है, तो ए डी बाहर करना है, तो दोनों के एल एच एस में A D A D square आ गया। अब ए डी हट जाएगा, दोनों के आर एच एस लिख देंगे। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, from equation first and second, from equation first and second, जो दोनों इक्वेशन है इनमें देखिए हमें क्या मिल रहा है। पहले इक्वेशन में A C square equals to A C square minus C D square equals to A B square minus B D square. देखिए अब यहां पर आके रुकते हैं, यहां पर क्या दिया हुआ है, A C C D A B B D, लेकिन जो प्रूव करना है उसमें सी डी और बी डी नहीं है। तो क्वेश्चन ऐसा देता है कि वो हमें कहीं पर ले जाकर के छोड़ता नहीं है, वो कहीं ना कहीं हिंट आपको दिया रहता है इसकी मत लीजिए। तो अब इस समस्या से, इस प्रॉब्लम से हम कैसे बाहर आ सकते हैं, उसी के लिए देखिए यहाँ पर हिंट दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, हिंट दिया हुआ है। समझ में आई बात। अब इस हिंट की मदद से हम इन दो सी डी और बी डी के जगह पर जो भी वैल्यू होगी वो प्लेस करेंगे, क्योंकि आंसर बी सी में आना चाहिए, ना कि सी डी और बी डी में आना चाहिए। समझ में आ गया। अब चलिए देखिए यहां लिखते हैं, वेयर क्या है हमारा D B equal to three C D, जो इस दोनों को अगर हम ऐड करें C D plus B D, क्या हो जाएगा, ये बी सी बन गया। ठीक है, अब यहां देखिए इस डी बी की जगह क्या लिख सकते हैं हम, थ्री सी डी लिख सकते हैं, बी सी आ गया। अब यहां देखो ये फोर सी डी हो गया, ये बी सी हो गया। नेक्स्ट पेज में ही चलते हैं। देखो four C D equals to B C आया था, क्या आप सी डी यहां लिख सकते हैं, C D equal to B C by four. देखिए एक चीज निकल गया, यानी मैं अब यहां सी डी की जगह बी सी बाई फोर लिख सकता हूं। क्लियर। दूसरा, अब बी डी चाहिए मुझे, बी डी का रिलेशन इसके साथ है three C D, B D equals to क्या है, three C D. C D आया क्या है, three into B C by four. अब देखो सी डी की भी वैल्यू मिल गई और बी डी की भी वैल्यू मिल गई। अब इन दोनों की वैल्यू यहां पर पुट कर देना है। चलिए नेक्स्ट पेज में ही करते हैं। A C square C D square equal to A C square C D square equals to A B square minus B D square. एक बार और देख लिया जाए, A C C D A B B D. चलिए देखिए ए सी स्क्वायर माइनस, अब देखो ये सी डी का स्क्वायर है ना, इसको लिखना भी है थोड़े ध्यान से, नहीं तो लिखने में हम कई बार क्या करते हैं कि बी सी का स्क्वायर बाई फोर लिखते हैं, लेकिन किसी की जगह अगर प्लेस करते हैं तो बार बार बच्चों इस चीज को दिमाग में जरूर रखना कि पूरा ब्रैकेट का यूज करते हैं। अब ये क्या हो गया, A B square minus three B C upon four whole square. अब हम सिंप्लीफाई के लिए चलते हैं। ए सी स्क्वायर माइनस ये क्या हो जाएगा, बी सी स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, ए बी स्क्वायर थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, बी सी स्क्वायर अपॉन ये फिर सिक्सटीन आ गया। दोनों सिक्सटीन सिक्सटीन वाले को एक तरफ कर देते या यहीं से सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए यहां अगर हम एल सी एम लेंगे तो ये सिक्सटीन आ गया, ये सिक्सटीन ए सी स्क्वायर है, ये बी सी स्क्वायर है, इक्वल्स टू ए, यहां भी सिक्सटीन ले लेंगे तो ये सिक्सटीन ए बी स्क्वायर हो गया और ये माइनस का नाइन बी सी स्क्वायर हो गया। सिक्सटीन और सिक्सटीन कैंसिल हो गया। देखिए अब ये बी सी स्क्वायर दोनों एक तरफ कर दो तो क्या बन जाएगा, इस इन दोनों को एक तरफ कर दो, ये बन जाएगा nine B C square minus B C square और ये बन गया sixteen A B square minus का सिक्सटीन ए सी स्क्वायर। जो नाइन बी सी है और प्लस माइनस बी सी, ये एट बी सी स्क्वायर बन गया, ठीक है। और ये क्या बन गया, sixteen A B square minus का सिक्सटीन ए सी स्क्वायर। अब इन दोनों में से हम एट अगर कॉमन ले लें यहां से अगर एट कॉमन ले लें तो two A B square minus two A C का स्क्वायर। अब धीरे धीरे दिख रहा है कि हम अपने गोल की तरफ पहुंच रहे हैं। तो अब एक लास्ट टाइम ये देखते हैं प्रूफ क्या करना है। ए बी स्क्वायर एक तरफ है, बाकी की दोनों चीजें एक तरफ है, तो ए बी स्क्वायर इधर ही रहने देते हैं, इसको इधर ले आते हैं। तो two A B square equals to two A C square plus B C square, और ये ही हमारा आंसर है। एक बार इसको प्रूव है, एक बार इसको थोड़ा इन शॉर्ट देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन को ध्यान में रखने का तरीका आपका ये होगा कि हमें प्रूफ गिवन इवन निकाल लो, प्रूफ क्या करना है ये लिख लो सबसे पहली चीज। फिर दो राइट एंगल ट्रायंगल है, दोनों में से एडी को गायब कर देना है। एडी गायब होने का मतलब क्या है कि दोनों में जो दो हमारे राइट ट्रायंगल है दोनों में पाइथागोरस यूज करेंगे और जो एडी स्क्वायर एडी स्क्वायर आएगा उन दोनों को हम इक्वल कर देंगे। यहाँ भी आया एडी स्क्वायर और ये भी आया एडी स्क्वायर, उन दोनों को इक्वल कर देंगे। सीडी और बीडी जो हमारे इक्वेशन में आएगा उसको हटाने के लिए हम D B equal to three C D लेंगे, और डीबी और थ्री सी डी ये कैसे होगा, C D plus B D equal to B C होगा। वहां से कैलकुलेशन मात्र है जिससे हम बीसी के टर्म में सीडी और डीबी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। जब सीडी और बीडी की वैल्यू आ जाएगी तो यहां रख देंगे, और फिर सिर्फ से, हाँ ध्यान रखने वाली बात है कि जहां रखेंगे वहां होल स्क्वायर होगा, और उसके बाद सिर्फ कैलकुलेशन है। कैलकुलेशन मतलब जो एल सी एम वगैरह आप करते आ रहे हो सिंस चाइल्डहुड। चलिए।